नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राकेश और आप देख रहे हैं go to online. तो आज के इस video में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना PAN card do minut के अंदर खुद से कैसे बना सकते हो। आप अपना बना सकते हो, किसी भी फैमिली मेम्बर का PAN card do minut में बना सकते हो, वो भी फ्री में, आपको कोई चार्ज नहीं देना है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो के नीचे आपको लाल रंग में सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा, उसको दबा करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें ताकि ऐसी ही जानकारियाँ आपको भविष्य में मिलती रहें। तो आपको अपना PAN card कैसे बनाना है वो भी दो मिनट के अंदर, तो उसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो आपको अपने मोबाइल में गूगल क्रोम ओपन कर लेना है और क्रोम में आपको टाइप करना है efiling पैन और efiling पैन आपको टाइप करके सर्च कर देना है। इसके बाद में सबसे ऊपर आपको एक वेबसाइट नज़र आएगी, इनकम टैक्स लिखा हुआ है, तो आपको इनकम टैक्स पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने नया पेज ओपन होगा। फिर आपको थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करना है और आपको एक बॉक्स में इंस्टेंट ई पैन लिखा हुआ दिखाई देगा, उस पर आपको क्लिक कर देना है। मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ इंस्टेंट ई पैन, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा पेज लोड होगा और आपके सामने एक नया पेज ओपन हो होके आ जाएगा। फिर आपको क्या करना है, नीचे एक ऑप्शन नज़र आ रहा है आपको, मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ गेट न्यू ई पैन, तो मैं यहाँ मार्क कर देता हूँ गेट न्यू e पैन, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ आपके सामने एक कॉलम आ रहा है, इसमें आपको क्या करना है, अपना आधार नंबर यहाँ डाल देना है और नीचे एक छोटा सा बॉक्स बना हुआ है, इस पर आपको टिक कर देना है। तो मैं यहाँ अपना आधार नंबर यहाँ एंटर कर देता हूँ। तो मैंने अपना जो है आधार नंबर है वो यहाँ पर जो है एंटर कर दिया है और इस छोटे से बॉक्स में टिक कर दिया है। और टिक करने के बाद में यहाँ देखिए फिर से आपको नीली पट्टी कंटिन्यू पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में थोड़ा सा आप स्क्रॉल करेंगे, आप इनको चाहें पढ़ना तो पढ़ सकते हो जो निर्देश दिए हैं, नहीं तो आपको छोटे से बॉक्स में टिक करना है। छोटे से बॉक्स में टिक करने के बाद में आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर क्लिक कर देना है। तो मैं कंटिन्यू पर फिर से क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा जो छः अंक का होगा, उस ओटीपी को इस बॉक्स में फिल कर देना है। तो मैं वेट करता हूं। तो मैंने ओटीपी जो है डाल दिया है और नीचे छोटे से बॉक्स में आपको फिर से टिक करना है। टिक करने के बाद में आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो मैं कंटिन्यू पर क्लिक कर देता हूं। पेज लोड हो रहा है और मैं थोड़ा वेट करता हूं। अभी पेज लोड हो रहा है। हाँ, अब देखिए यहाँ पर आपके आधार से आपकी डिटेल जो है ले ली गई है और आपको क्या करना है, छोटे से बॉक्स में टिक करना है, फिर से आपको कंटिन्यू करना है और फिर से आपको कंटिन्यू करना है। तो दोबारा आपको कंटिन्यू पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ देखिए आपके सामने ये पेज आ गया है, your request for e PAN has been submitted successfully, यानी आपके जो ई पैन की रिक्वेस्ट आपने सबमिट की है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है। अब आपको 10 घंटे वेट करना है। तो हमें PAN card अप्लाई किए हुए 10 घंटे हो चुके हैं। अब हम उस PAN card को डाउनलोड करके दिखाएंगे। तो डाउनलोड करने के लिए मैं आपको फिर से अपने मोबाइल की स्क्रीन पर लेके चलता हूँ।
अब आपको फिर से अपना गूगल क्रोम ओपन करना है और क्रोम में आपको टाइप करना है efiling पैन और सबसे ऊपर आपको इनकम टैक्स नज़र आएगा। इनकम टैक्स पर आपको क्लिक कर देना है और इसके बाद में ऊपर स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन नज़र आ रहा है, मैं मार्क कर देता हूँ इंस्टेंट ई पैन। आपको फिर से इंस्टेंट ई पैन पर क्लिक करना है और थोड़ा सा पेज लोड होगा। लोड होने के बाद में आपके सामने नया पेज ओपन होगा और आप इस पेज को थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, मैं मार्क कर देता हूँ चेक स्टेटस डाउनलोड पैन। तो देखिए ये लिखा हुआ है और इसके नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक नया कॉलम आ जाएगा। इसमें आपको आधार नंबर एंटर करना है। तो मैं यहाँ पर अपना आधार नंबर जो एंटर कर देता हूँ। आपको फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पर क्लिक करने के बाद में फिर से आपके मोबाइल पर एक ओटीपी भी आएगा, तो ओटीपी यहाँ सबमिट कर दिया है और फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपके सामने देखिए नीचे दो कॉलम आ रहे हैं, व्यू ई पैन और डाउनलोड ई पैन। तो आपको क्या करना है, इस डाउनलोड ई पैन पर क्लिक कर देना है। तो मैंने डाउनलोड ई पैन पर क्लिक कर दिया है। थोड़ा आप वेट करेंगे। वेट करने के बाद में यहाँ देखिए एक फ़ाइल डाउनलोड मांग रहा है, तो यहाँ डाउनलोड पर फिर से आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में ये फाइल हमारी डाउनलोड हो चुकी है। अब जाते हैं हम अपने फाइल मैनेजर के अंदर और दिखाएंगे आपको ये फाइल कहाँ मिलेगी। तो फाइल मैनेजर में आ चुके हैं। आपको यहाँ डाउनलोड पर क्लिक करना है और सबसे ऊपर आपको एक फाइल नज़र आ रही है, इसको आप ओपन करिए। इसमें आपका PAN card नज़र आ जाएगा। तो ये देखिए आपका PAN card यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, यहाँ आप देख सकते हो।
इस तरह आप अपना PAN card do minut के अंदर बना सकते हो, वो भी फ्री में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें ताकि ऐसी जानकारी आपको भविष्य में मिलती रहें। तो फिर मिलता हूँ किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।